दोस्तों इंडिया में बहुत ही जल्दी आपको धमाकेदार फ़ोन देखने को मिलने वाले हैं। इनमें से कुछ फ़ोन ऐसे हैं जो कि अभी मेरे सामने रखे हुए हैं। तो आज हम करेंगे कुछ अंदर की बातें और मैं आपको OnePlus 9 Lite दिखाने वाला हूँ कैसा होगा इंडिया में OnePlus 9 Lite। बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीक्स निकल के आ चुके हैं। मैं यूज़ भी कर चुका हूँ एक ऐसा फ़ोन जिसको आप OnePlus 9 Lite बोल सकते हैं। तो सब हम बात करेंगे, वीडियो को एंड तक ध्यान से देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों मैं ये वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं बना रहा, तो एंड तक आप ध्यान से देखिएगा। मैं बात करूंगा टॉप एट अपडेट्स के बारे में। हमारा पहला अपडेट है Realme की तरफ से। Realme 8 सीरीज़ जल्दी आपको इंडिया में मिल जाएगी। इसी महीने आपको मिल जाएंगे Realme 8 और Realme 8 Pro। अब इनमें से जो Realme 8 Pro है, यहाँ पर आपको ग्लोइंग बैक मिलने वाली है, मतलब ऐसी बैक जहाँ पर आपको ज़बरदस्त वाला ग्लो देखने को मिल जाएगा। अब एक्चुअल में ये कैसी बैक होती है वो एक अलग बात है, बट जो ये पिक्चर शेयर की है माधव जी ने, इसको देखकर लग रहा है कुछ रेडियम टाइप इफेक्ट यहाँ पर आपको मिल सकता है। हालांकि जो ये डेयर टू लीप लिखा हुआ है बैक साइड पे बड़ा बड़ा, ये मुझे उतना पसंद नहीं आता ये वाला डिज़ाइन। बाकी मुझे लगता है आपको अलग से और वेरिएंट मिल जाएगा जहाँ पर ये टेक्स्ट नहीं लिखा होगा Realme 8 Pro में, because Realme X7 में भी हम ये चीज़ देख चुके हैं, दोनों ऑप्शन आपको दी गई थी, डेयर टू लीप के साथ भी और प्लेन बैक भी। इसके अलावा यहाँ पर खास बात रहेगी, आपको मिलेगा Realme 8 Pro में 108 मेगापिक्सल का कैमरा। ये चीज़ अब कंफर्म हो चुकी है और न्यू वाला सेंसर HM2 यहाँ पर यूज़ किया जाएगा, जो हम पहले देख चुके हैं मीटर 9 में। डिज़ाइन आप ये देख ही सकते हैं, कैमरा मॉड्यूल आपको किस तरह का यहाँ पर मिलने वाला है। अब बस प्रोसेसर देखना होगा यहाँ पर आपको कौन सा दिया जाता है। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन 750G, बट मैं अभी इसको लेकर कंफर्म नहीं हूँ। 15 के बाद सब मैं आपको क्लियर बता दूंगा Realme 8 Pro के बारे में। Realme 8 की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों मुझे Realme 8 ऑन पेपर देखकर उतना मज़ा नहीं आया, बिकॉज ऑन पेपर के अकॉर्डिंग जो लीक्स आ रहे हैं उनके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर कुछ मेजर अपग्रेड नहीं मिल रहा पहले के कंपैरिजन में। सेम प्रोसेसर आपको शायद दिया जाएगा MediaTek Helio G95। मुझे लगता है अब Realme क्या कर रहा है, नार्जो और Realme की नंबर सीरीज इनको बिल्कुल ही अलग कर रहा है, बिकॉज नार्जो 30 Pro हम जानते हैं डायमेंसिटी के साथ लॉन्च हुआ था 800U प्रोसेसर के साथ, और जो Realme 8 है वो हो सकता है वही सेम MediaTek Helio G95 के साथ। दोनों में मेजर डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा। 5G यहाँ पर नहीं होगा, बट प्राइस इसका रहेगा वही 15,000 के आसपास की रेंज में। तो मुझे Realme 8 को लेकर फिलहाल तो ज़्यादा एक्साइटमेंट नहीं है। हाँ, अगर ये लीक गलत होता है, कुछ और निकल के आता है, फिर तो मज़ा आ जाएगा। आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं गिवअवे के बारे में। दोस्तों इस चैनल पे न्यू गिवअवे भी स्टार्ट हो चुका है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, वहां पर जाकर आप जल्दी से पार्टिसिपेट कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया तो। और वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो, वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आने वाला हूँ। कौन सी वीडियोस रहेंगी ये मैं आपको अभी एक डेमो दिखाता हूँ छोटा सा।
एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फ़ोन के वाटर टेस्ट की भी तैयारी हो चुकी है, जो देखकर आपको मज़ा आ जाएगा। ऐसा फ़ोन है जिसका आप बेसब्री से वेट कर रहे हैं। आप गैस करो किस फ़ोन की मैं बात कर रहा हूँ। फिलहाल मैं यही कहूँगा आपको बेल आइकन को दबा देना ताकि मेरी वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मुझे आपके काफ़ी कमेंट्स मिलते हैं कि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते ही नहीं है। ऐसा क्यों कर रहे हो यार, बेल आइकन को दबा लो, मज़ा आ जाएगा, बता रहा हूँ मैं आपको। आप बेल आइकन दबाओ, Subscribe करो, हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। अब बात करते हैं सैमसंग के बारे में। Samsung Galaxy A52, मैं जानता हूँ आप में से काफ़ी लोग इस फ़ोन का बेसब्री से वेट कर रहे हैं। इससे पहले हमने ये म्यूजिक सुना था, आपको याद होगा, और अब इस न्यू फ़ोन के लिए ये नया एक टीजर सामने आ चुका है। ये आप देखिए, इसको देखकर आपको आइडिया लग जाएगा कि यहाँ पर कैमरे पे पूरा फोकस किया जा रहा है इस फ़ोन के। ऑसम स्टील फॉर एवरीवन। तो लीक्स ये भी कह रहे हैं कि आपको यहाँ पर ओ I S भी देखने को मिल जाएगा A52 में, और साथ में यहाँ पर आपको I P rating भी दी जाएगी, I P sixty seven certification यहाँ पर मिल सकती है। तो वाटर टेस्ट की तैयारी भी मैं कर रहा हूँ एक्चुअली, आप देख सकते हैं। तो वेट कीजिए, सब आपको वीडियो मिलेगी, मज़ा आ जाएगा मतलब। साथ में ड्यूअल स्पीकर्स भी इसमें आपको मिल सकते हैं। अब बस वेट इस बात की है कि इंडिया में 5G आएगा या फिर सिर्फ 4G launch किया जाएगा। अभी जो रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग इंडिया में पहले 4G variant launch किया जाएगा Samsung Galaxy A52 और A72 का, जहां पर होगा स्नैपड्रैगन 720G, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। अच्छा है, अगर प्राइसिंग अच्छी रहती है तो मुझे लगता है ये फ़ोन मार्केट में तहलका मचा देगा। इससे पहले जो A51 था वो बना था best selling smartphone offline market में, इस बार वो जगह A52 आराम से ले सकता है। डिज़ाइन भी यहाँ पर कमाल का होने वाला है इस फ़ोन का, मैट फिनिशिंग वाला वेरिएंट यहाँ पर आपको दिया जाएगा, ये आप देख ही सकते हैं। इस तरह का फ़ोन आपको मिल सकता है, मिल सकता है नहीं, ऐसा ही आपको मिलेगा। और आपने M62 5G को लेकर भी काफ़ी लीक्स देखे होंगे। अब यहाँ पर क्या होने वाला है, जो M62 5G है ये सेम रहेगा A52 5G की तरह। मुझे ऐसा लग रहा है इंडिया में M62 5G launch किया जाएगा A52 5G की जगह पे, ऐसा होना भी पॉसिबल है। बाकी अभी M62 5G को लेकर काफ़ी चीज़ें हवा में चल रही हैं, कुछ भी और कंफर्म होती ही मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। दो बातें यहाँ पर हो सकती हैं, एक तो इंडिया में लॉन्च हो सकता है A52 5G की जगह पे, या फिर बाहर की मार्केट में कई जगह पे इसका नाम हो सकता है A52 5G का M62 5G। अब वेट करते हैं हम क्या निकल के आता है, फिलहाल तो सब कुछ हवा में है। अब बात करते हैं OnePlus के बारे में। देखो यार, OnePlus 9 सीरीज आप जानते ही हैं आपको देखने को मिलने वाली है, OnePlus 9 और OnePlus 9 Pro, इन दोनों फ़ोन के अलावा आपको एक OnePlus 9 Lite भी देखने को मिल सकता है, जो कि रहेगा इस तरह का एक स्मार्टफोन। बिकॉज जो स्पेक्स लीक हुई है इस फ़ोन की, वहाँ पर सुनने में ये आ रहा है कि यहाँ पर होगा ये मिड रेंज सेगमेंट का स्मार्टफोन, जो कि आपको 20,000 से कम की रेंज में मिल जाएगा, 15-16 हज़ार के आसपास की रेंज में। और यहाँ पर आपको मिल सकता है स्नैपड्रैगन 690 5G processor, जो कि हम OnePlus Nord N10 में देख चुके हैं। इस तरह का डिज़ाइन आपको मिल सकता है OnePlus 9 Lite में। ग्लास बिल्ड क्वालिटी 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और पंच होल डिस्प्ले। हाँ, एमोलेड डिस्प्ले यहाँ पर नहीं होगा, बट हाई रिफ्रेश रेट आपको इसमें दिया जा रहा है। तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बन रही है जो ये फोन है OnePlus Nord N10, ये इंडिया में आ सकता है OnePlus 9 Lite के नाम से। मतलब नाम चेंज नहीं होगा, नाम के अलावा और भी काफ़ी कुछ यहाँ पर चेंज हो सकता है, बट जो फीचर्स हैं वो आपको ऑलमोस्ट ऐसे ही देखने को मिल जाएंगे। स्नैपड्रैगन 690, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और पंच होल डिस्प्ले इस तरह का ही, और रियर में क्वाड कैमरा सेटअप। फिलहाल यही लीक निकल के आया, कुछ भी इसके बारे में कंफर्म होते ही मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मुझे लग रहा है अगर ऐसा होता है तो पूरी मार्केट में ये तहलका मचा देगा, because 15-16 हज़ार में अगर वन प्लस का फ़ोन मिल जाए उससे बड़ी बात कोई नहीं हो सकती है इंडियन मार्केट के लिए। बिकॉज जो ऑक्सीजन ओएस है वन प्लस का वो दोस्तों कमाल का रहता है, कोई भी एड्स का पंगा नहीं है, कोई ब्लोटवेयर का पंगा नहीं होता यहाँ पर, और कस्टमाइजेशन के सभी जरूरी ऑप्शंस यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। अब आप बताओ मुझे कमेंट्स में, अगर OnePlus 9 Lite आता है 16,000 के आसपास की रेंज में, तो क्या आप इस फोन को लेना पसंद करेंगे मिड रेंज सेगमेंट में? अब बात करते हैं वीवो के बारे में। दोस्तों वीवो X60 सीरीज, ये सीरीज इंडिया में भी आपको 25 मार्च को देखने को मिल सकती है। इसकी भी डिटेल सामने आ चुकी है निकल के। यहाँ पर इस बार 3 फोन लॉन्च किए जाएंगे, Vivo X60, X60 Pro और X60 Pro Plus। और जो ये प्रो प्लस रहेगा ये रहेगा एक फ्लैगशिप फोन वीवो की तरफ से स्नैपड्रैगन 870 के साथ। मैं दोस्तों काफ़ी एक्साइटेड हूँ इस फोन को लेकर। मुझे लगता है ये फ़ोन इस बार मार्केट में तहलका मचा सकता है। प्राइसिंग इसकी अच्छी रहेगी और फीचर्स यहाँ पर आपको टॉप क्लास के दिए जाएंगे। अगर आप देखना चाहेंगे वीडियो तो मुझे बताना, मैं वीडियो लेकर आपके लिए जरूर आऊँगा इस फ़ोन की। अब बात करते हैं पोको के बारे में। पोको F1 ये फ़ोन हम सब जानते हैं, इस फ़ोन ने इंडियन मार्केट में पूरी तरह से तहलका मचा दिया था जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था। अब आपको पोको X3 Pro देखने को मिल सकता है। ये भी दोस्तों वैसा ही तहलका मचाने की तैयारी कर रहा है जैसे मचाया था पोको F1 ने, बिकॉज इसका प्राइस हो सकता है 21-22 हज़ार के आसपास लीक्स के अकॉर्डिंग। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा 120 हर्ट्ज का refresh rate, full H D plus वाला डिस्प्ले और साथ में स्नैपड्रैगन 860 प्रोसेसर। हालांकि ये प्रोसेसर कौन सा है इसको लेकर कुछ डिटेल नहीं आई है अभी तक, क्योंकि अभी तक हमने 860 के बारे में कोई भी बातें नहीं सुनी है, बट सडनली सामने निकल के आ रहा है स्नैपड्रैगन 860 पोको X3 Pro में। तो यहाँ पर फ्लैगशिप परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगी 21-22 हज़ार की रेंज में। या तो मुझे लगता है 860 प्रोसेसर लॉन्च होने वाला है या 870 यहाँ पर आएगा, गलती से 860 यहाँ पर लिखा गया है। देखते हैं क्या होता है, जो भी आया इन दोनों में से बहुत ही स्ट्रॉन्ग रहेगा 21,000 के आसपास की रेंज में। ये दोस्तों पूरी मार्केट को डिस्टर्ब कर सकता है फ़ोन अगर ये इसी प्राइस सेगमेंट में आता है तो। अगर आपको याद हो पोको F1 भी इसी प्राइस के आसपास हमें देखने को मिला था 21-22 हज़ार के आसपास की रेंज में। ऐसे ही यहाँ पर भी कुछ हमें देखने को मिल जाएगा। हाँ, एमोलेड यहाँ पर नहीं होगा, ये एक चीज़ है, बट हाई रिफ्रेश रेट इसमें मिलने वाला है जो कि एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है। गेमर्स के लिए ये फ़ोन बहुत ही अच्छा रहेगा इस प्राइस सेगमेंट में। इसके अलावा जो मोटोरोला का एक फ़ोन है 870 के साथ, वो भी इंडिया में आपको देखने को मिल सकता है 25,000 के आसपास की रेंज में, जिसका वीडियो मैं आपको जल्द ही देने वाला हूँ। फ़ोन ये मेरे पास आ चुका है, इसकी मैं टेस्टिंग कर रहा हूँ आजकल। यहाँ पर बस मैं ये कहूँगा आपको परफॉर्मेंस के अलावा जो बाकी चीज़ें हैं उन पर थोड़ा आपको कुछ ज़्यादा ही कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है। बाकी वीडियो में आपको सब बताऊंगा, थोड़ा सा आप वेट कीजिए वीडियो का। मोटोरोला के एक और फ़ोन की हम बात करते हैं तो moto g50, इसको लेकर भी लीक्स आना स्टार्ट हो चुके हैं। इस बार आपको मिल सकता है दस ग्यारह हज़ार में एक फाइव जी फ़ोन मोटोरोला की तरफ से स्नैपड्रैगन फोर एट्टी जी के साथ, और साथ में नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी इस फ़ोन में आपको दिया जाएगा। दो प्रोसेसर सामने निकल के आ रहे हैं, एक तो है सेवन फिफ्टी जी और एक है फोर एट्टी जी। तो सेवन फिफ्टी जी है वो आपको मिल जाएगा उन्नीस बीस हज़ार के आसपास की रेंज में, और दूसरे वाला दस ग्यारह हज़ार के आसपास की रेंज में। तो दोनों फ़ोन मैं कहूँगा तहलका मचा सकते हैं मार्केट में। बस देखते हैं प्रोसेसर के अलावा और आपको क्या यहाँ पर अच्छी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, उसका हमें अभी वेट करना पड़ेगा। फिलहाल तो थोड़ी बहुत डिटेल ही सामने निकल के आई है इन स्मार्टफोन्स की। तो यही है जो कुछ भी है। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की अपडेट से। मैं तो एक्साइटेड हूँ OnePlus 9 Lite के लिए। आप किसके लिए एक्साइटेड हैं कमेंट्स में आप मुझे बता सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.